Hello everyone, welcome to Dream Classes. And आज का जो वीडियो है वो काफ़ी इम्पॉर्टेंट वीडियो है, क्योंकि आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं आपके बोर्ड एग्जाम से रिलेटेड बहुत ही इंपॉर्टेंट सब्जेक्टिव क्वेश्चंस के बारे में, जो कि आपके बोर्ड एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। तो आज के इस वीडियो को आप बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा और इस वीडियो को आप बिल्कुल अंत तक देखिएगा, क्योंकि आज का ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल साबित होने वाला है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। सो गाइस, आज के इस वीडियो में हम जितने सारे क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे उन सभी को आप अपने कॉपी में नोट करते चलिएगा। और ये सारे क्वेश्चंस क्लास ट्वेल्थ केमिस्ट्री के chapter number one solid state ठोस अवस्था से होने वाले हैं। तो आज हम इस वीडियो में कुल दस क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जो कि SOLID STATE के सबसे इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, यानी SOLID STATE ठोस अवस्था के बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, शॉटकी दोष तथा फ्रेंकल दोष में अंतर स्पष्ट करें, यानी हमें इन दोनों के बीच का अंतर बताना है। तो अगर मान लीजिए आपको एग्जाम में लिखने के लिए आ जाए कि शॉटकी दोष का डेफिनेशन बताए या फिर फ्रेंकल दोष का डेफिनेशन आ जाए, तो अगर आपको इनके बीच का अंतर पता है, अगर शॉटकी दोष और फ्रेंकल दोष के बीच का अंतर आपको याद है, तो आप इनके डेफिनेशन को भी लिख सकते हैं। ठीक है, ये बहुत ही ईजी है। तो अगला है क्वेश्चन नंबर सेकंड है, संकुलन क्षमता किसे कहते हैं। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो आप इसे नोट कर लीजिए और फिर इसे याद कर लीजिएगा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। अगला है क्वेश्चन नंबर थर्ड है, बिंदु दोष क्या है। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, तो इसको भी आप नोट कर लीजिए और फिर इसे याद कर लीजिएगा, बिंदु दोष क्या है। चलिए अगला देखते हैं। अगला है क्वेश्चन नंबर फोर है, एकक कोशिका किसे कहते हैं। ठीक है, एकक कोशिका किसे कहते हैं, इसे भी आप नोट कर लीजिए, एकक कोशिका किसे कहते हैं। अब अगला देखेंगे, अगला है क्वेश्चन नंबर फाइव है, एफ केंद्र क्या है या फिर एफ केंद्र किसे कहते हैं। ठीक है, इसको भी आप नोट कर लीजिए, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसे भी आप नोट कर लीजिए और फिर कहीं से लिख लीजिएगा और इसे याद कर लीजिएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, अष्टफलकीय रिक्ति तथा चतुष्फलकीय रिक्ति की व्याख्या कीजिए। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसको भी आप नोट कर लीजिए और इसे याद कर लीजिएगा। अगर इन सारे क्वेश्चन का अगर आपको आंसर चाहिए तो आप Dream Classes के Learning App से नोट्स को परचेज कर सकते हैं। अगर इनसे रिलेटिव कोई भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए तो इस नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए अब आगे देखते हैं। अगला है क्वेश्चन नंबर सेवन है, ठोस अवस्था के गुणों को लिखें। ठीक है, ठोस अवस्था के हमें गुण लिखना है, ठोस अवस्था के क्या-क्या गुण होते हैं उसे हमें लिखना है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप जानते होंगे कि ठोस अवस्था के क्या-क्या गुण होते हैं, उनको लिखना है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। अगला है क्वेश्चन नंबर एट है, क्रिस्टलीय ठोस और अक्रिस्टलीय ठोस में अंतर स्पष्ट करें, यानी हमें दोनों के बीच का अंतर बताना है। अगर दोनों का डेफिनेशन भी आए तो आप आसानी से लिख सकते हैं अगर अंतर पता हो तो।
तो हमें इन दोनों के बीच का अंतर बताना है। अब आगे देखेंगे, अगला है क्वेश्चन नंबर नाइन है, S C C, B C C तथा एफ सी सी में परमाणुओं की संख्या ज्ञात करें। ठीक है, F C C, S C C, B C C तथा एफ सी सी में परमाणुओं की संख्या ज्ञात करें। इसके बारे में आप पढ़ चुके होंगे तो इसे भी आप नोट कर लीजिए और इसे याद कर लीजिएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर टेन है, पी टाइप के अर्धचालक तथा एन टाइप के अर्धचालक को परिभाषित करें। यानी हमें दोनों की परिभाषा बताना है। ठीक है, पी टाइप के अर्धचालक और तथा एन टाइप के अर्धचालक को परिभाषित करना है। तो आज का वीडियो बस यहीं तक था। Thanks for watching this video and don't forget to like, share and subscribe. Bye guys.